तेखे दोस्तों आज मैं आपसे वीडियो शुरू कर रही हूं अपने इस मैंने यह जो पैंसिल कैक्टस की कटिंग लगाई थी और यह देखिए इसमें नई ग्रोथ निकलाई है यह देखिए यह मेरी कटिंग चल चुकी है क्योंकि इसमें नई ग्रोथ भी दिखाई दे रही है मुझे और मैं आपको दिखाती हूं यह देखिए यह सारी नई गुरोथ इस में दिख रहे है यह मेरी कटिंग मैंने चार-पांच कटिंग लगाए थी और सारी कटिंग चल गई है हैं जब अपननी लगाएं लगाई हुए कर्टिंग चलती हैं तो कितनी अच्छ Sud Birिय किटना अच्छा लगत AH और यह देखिए विंका के कितने प्यारे प्यारे पीर kiss ये देशी वाला है ये अभी कितना तो सारा विंका चल रहा है लिकिन जो इस बरसात में हाईब्रीड विंका था वो थोड़ा सा मेरा खराब हुआ है पर मैं उसको कटिंग करके सही कर लूँगी मुझे ऐसा लगता है कि मैं ठीक चला दूँगे उसे बारिश का ज्यादा पानी पढ़ जाने की वज़े से ना वो शनील की तरह से फ्लावर आते हैं बहुत प्यारे लगते हैं यह देसी वाला है इसकी हाइट भी काफी रहती है जो हाइब्रीड होते हैं उसमें हाइट कम होती है पर यह देसी वाला निकला है मैंने इसके बीज भी ने ग्रो किये ते पहले कभी लगाया होगा तो उसी से ग प्रेटिंग उसकी लगाई हुई है विसकस की और यह भी तैयार है बस लगने के लिए अब इनको मैं किसी पॉर्ट में शिफ्ट करूंगी चली दोस्तों मैंने कुछ सीड लगाए थे चार-माच दिन पहले वह मैं आपसे शेयर करती हूं देखिए यह मैंने आपसे बताया थ यह मेरे पेंजी के प्लांट मैंने सीड लगाए थे यह इसमें भी ग्रोथ दिखाई दे रहे हैं मुझे और यह सिलोसिया के हैं सेनेरिया के हैं हर उसमें मुझे थोड़ी थोड़ी ग्रोथ दिखाई दे रहे हैं कुछ सीड लिंक्स निकल आई हैं और यह मैंने मैरी गोल् यह देखिए कहलें डोला के हैं, यह तो काफी सारे निकल आ है, यह मैं दिखातीं हो आपको, यह देखिए दोस्तों, यह मैंने मैरी गोल्ड के सीट डाले थे, और इसमें कितनी अच्छी ग्रोथ निकल के आया, यह उरेंज का एقطा मैरी गोल्ड है, और मैंने यलो गलर का डाल है वो भी मैं आपको दिखाती हूं यह देखिए यह है बिल्कुल अभी छोटे-छोटे से ही निकले हैं क्योंकि तीन-चार दिन पहले ही डाले हैं और यह देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ हो एक अधिकतर जर्मिनेशन हो गया है तो दोस्तों मैंने अपने आपको सीट दिखा दिये कितनी अच्छे जर्मिनेट हो गए हैं लेकिन अब मैं आपको अपनी कुछ शॉपिंग की थी मैंने मैं अरसरी गई थी वहां पर मुझे कुछ प्लांट्स पसंद आ गए थे तो मैंने ले गुल्दाओदी की मैंने कुछ सीडलिंग्स ली हैं मेरे पास इसके पीड़ थे मैंने बचा के भी रखे थे लेकिन पिछले एक महीन में जब मेरे टैरस पर काम शुरू हुआ तो उस समय मेरे जितने भी ये वरकर आये थे उन्होंने ध्यान नहीं दिया और मेरे सारे पीड खराब कर दिये तो मैंने अभी गुल्दाओदी की तीन कलर करीदें एक ये देखिये एक वाइट है एक रैड है और एक यलो है यह इस तरह से मैंने यह तिन प्लांटक्ड खरीद लिए मैंने अब इन्हें मैं जब रिपॉर्टिंग करूंगी जब मैं रिपॉर्टिंग कर होती थी कहते हैं यह मेडिसनल प्लांट है तो मेरा जो डॉगी यह चोटा सा वह आकर इसे पूरा खा जाता था मैंने कई बार कटिंग लगाई वह ग्रो भी हुई लेकिन उसने मेरे प्लांट को पढ़ने ही नहीं दिया जैसे ही प्लांट निकलता था एकदम से वह चवा जात के मैंने सुचा इसे ऊपर रखोंगी अब उसकी पहुंच से बिल्कुल दूर स्टेंड में सबसे उपर ही रखना पड़ेगा कहते हैं अब यह थोड़ा बड़ा हो जाएगा तब ही मैं नीचे रखोंगी और जब मैं इसको रिपॉर्ट करूंगी तो मैं आप से शेयर करू आप अमरूद का और दोस्तों यह थाइब्रीड वाला है यह देखेए इसमें फूल भी आ रहा है आप देखें इसमें फूल आ रहा है दोस्तों और बहुत छोटा सा प्लांट है और उसने माली भाया ने नाम तो बताया था पर मैं इसका नाम भूल गई हूं यह यह इसमें अम्रूद आता रहेगा ऐसा नहीं कि सीजनल जब होगा सीजनल प्लांट नहीं है यह बारे मासी वाला प्लांट है इसको भी मैं एक बड़े पॉर्ट में लगाऊंगी तब मैं आपसे शेयर करूंगी इसका एक प्लांट मैंने बीज से लगाया था वो भी हो गया था को भी मैं आपको दिखाती हूँ देखे दोस्तों यह प्लांट है मेरा सीट से लगाया हुआ जब हम अमरूद खाते हैं और बीज डाल देते तब यह प्लांट मेरा निकलाया था और इसकी हाइट देखिए यह भी बहुत अच्छा चल रहा है पर इसने हाइट बहुत ले ल लिए इनको भी मुझे पॉर्ट में शिफ्ट करना है तो अब आप लोगों को मेरी सीडलिंग और यह कटिंग और साथ में मेरी नई शॉपिंग कैसी लगी आप लोग मेरी वीडियो देखके पसंद आए तो लाइक कीजिए और हाँ दोस्तों प्लीज वीडियो को पूरा द